नमस्कार दोस्तों आज से हम स्टार्ट करेंगे एलेक्ट्रिकल मशीन दो पार्ट में डिवाइड है फर्स्ट आता है जिसमें रोटेटिंग मशीन और एक स्टेटिक मशीन रोटेटिंग मशीन में दो आते हैं फिर डीसी मशीन एसी मशीन और स्टेटिक मशीन में synchronous machine और asynchronous machine और electrical machine क्या है electric machine is a general term for machines यह machine के लिए हम यूज करते हैं जिसमें हम यूज करते हैं electromagnetic force such as motor generator and other others में हम transformer भी बोलेंगे इसमें motor जो हमारा होता है जिसमें हम electrical देते हो और वो convert करता है mechanical में और हम generator यूज करते हैं जिसमें हम mechanical force देते हैं और वह हम electrical produce करके देता है यह आज का introduction है बस तो हम इसके बारे में next जब lecture होगा इसमें हम starting से पढ़ेंगे first हम पढ़ेंगे rotating machine के अंदर जो आता है उससे start करेंगे आप को कुछ भी पूछना हो तो comment जरूर करें थैंक्यू have a great day धन्यवाद मैं आशा करता हूं कि आपको हमारी ये वीडियो अच्छे से समझ में आई होगी अगर आपको हमारी ये वीडियो अच्छी लगी किये तो हमारे इस वीडियो को लाइक और सब्सक्राइब जरूर करें और सेयर करना बिल्कुल ना भूले धन्यवाद